नमस्कार दोस्तों, मैं सुनीता katha manthan में आप सबका स्वागत करती हूँ। katha manthan में आज की कहानी है jeevan ka shaap, जिसके लेखक हैं मुंशी प्रेमचंद। कावस जी ने पत्र निकाला और यश कमाने लगे। शाहपुर जी ने रुई की दलाली शुरू की, धन कमाने लगे। कमाई दोनों ही कर रहे थे, पर शाहपुर जी प्रसन्न और कावस जी विरक्त। शाहपुर जी को धन के साथ सम्मान और यश आप ही आप मिलता था। कावस जी को यश के साथ धन दूरबीन से देखने पर भी दिखाई न देता था। इसलिए शाहपुर जी के जीवन में शांति थी, सहृदयता थी, आशीर्वाद था, क्रीड़ा थी। कावस जी के जीवन में अशांति थी, कटुता थी, निराशा, उदासीनता थी। धन को तुच्छ समझने की वह बहुत चेष्टा करते, लेकिन प्रत्यक्ष को कैसे झुटला देते। शाहपुर जी के घर में विराजने वाले सौजन्य और शांति के सामने उन्हें अपने घर के कलह और फूहड़पन से घृणा होती। मृदुभाषिणी मिसेस शाहपुर के सामने उन्हें अपनी गुलशन बानो संकीर्णता और ईर्ष्या का अवतार सी लगती थी। शाहपुर जी के घर आते तो शीरी बानो बाई मृदु हाथ से उनका स्वागत करती। वह खुद दिन भर के थके मांदे घर आते तो गुलशन अपना दुखड़ा सुनाने बैठ जाती और उनको खूब फटकारे बताती। कावस जी से एक लाख बार यह प्रश्न किया जा चुका था कि जब तुम्हें समाचार पत्र निकालकर अपना जीवन ही बर्बाद करना था तो विवाह क्यों किया, क्यों मेरी जिंदगी तबाह कर दी? जब तुम्हारे घर रोटियां नहीं थी तो मुझे क्यों लाए? इस प्रश्न का जवाब देने की कावस जी में सामर्थ्य न थी। कहाँ तो यह असंतोष और विद्रोह की ज्वाला, कहाँ वह मधुरता और भद्रता की देवी शीरी, जो कावस जी को देखते ही फूल की तरह खिल उठती, मीठी मीठी बातें करती, चाय मुरब्बे और फूलों से सत्कार करती और अक्सर उन्हें अपनी कार पर घर पहुंचा देती। कावस जी ने कभी मन में भी इसे स्वीकार करने का साहस नहीं किया, मगर उनके हृदय में एक लालसा छिपी हुई थी कि गुलशन की जगह शीरी होती तो तो उनका जीवन कितना गुलजार होता। एक दिन कावस जी सवेरे गुलशन से झल्लाकर शाहपुर जी के टेरेस में पहुंचे तो देखा तो देखा शीरी बानो आंखें लाल किए बैठी हुई हैं, जैसे रोकर अभी उठी हों। कावस जी ने चिंतित होकर पूछा, आपका जी कैसा है, बुखार तो नहीं है? शीरी ने दर्द भरी आंखों से देखकर कहा, नहीं बुखार नहीं है, मगर देह का बुखार तो कम से कम नहीं है। कावस जी इस पहेली को ना समझ सके। श्री ने एक क्षण मौन रहकर फिर कहा, आपको मैं अपना मित्र समझती हूँ मिस्टर कावस जी, आपसे क्या छुपाऊँ, मैं इस जीवन से तंग आ गई हूँ। मैंने अब तक हृदय की आग हृदय में रखी, लेकिन अब ऐसा मालूम पड़ता है कि उसे बाहर निकालूं, नहीं तो मेरी हड्डियां तक जल जाएंगी। इस वक्त आठ बजे हैं, लेकिन मेरे रंगीले पिया का कहीं पता नहीं है। रात को खाना खाकर वह एक मित्र से मिलने का बहाना करके घर से निकले और अभी तक लौट कर नहीं आए। पर यह आज कोई नई बात नहीं है, कई महीनों से ऐसा रोज हो रहा है। मैंने आज तक आपसे कभी अपना दर्द नहीं कहा, मगर इस उस समय भी जब मैं हंस हंस कर आपसे बातें किया करती थी तब मेरी आत्मा रोती थी।
कावस जी ने निष्कपट भाव से कहा, तुमने पीछा, पूछा नहीं कहाँ रह जाते हो? पूछने से क्या लोग अपने दिल की बातें बता दिया करते हैं? तुमसे तो उन्हें कोई भेद ना रखना चाहिए। घर में जी ना लगे तो आदमी क्या करे? यह सुनकर मुझे बहुत आश्चर्य हुआ कि तुम जैसी देवी जिस घर में हो वह स्वर्ग है। शाहपुर जी को तो अपने भाग्य को सराहना चाहिए। आपका यह भाव तभी तक है जब तक आपके पास धन नहीं है। आज आपको भी कहीं से दो चार लाख रुपए मिल जाएंगे तो तुम भी यूं ना रहोगे, अब तुम्हारे भी भाव बदल जाएंगे। यह धन का सबसे बड़ा अभिशाप है। ऊपरी सुख शांति के नीचे कितनी आग है यह तो उसी वक्त फूलता है जब ज्वालामुखी फट पड़ता है। श्री बोली। कावस जी के लिए आज एक नई बात थी ये। उन्हें अब तक जीवन का जो अनुभव हुआ वह यही सोचते थे कि स्त्री अंतःकरण से विलासिनी होती है, उस पर लाख प्राण न्यौछावर करो, उनके लिए मर क्यों ना मिटो, लेकिन व्यर्थ है। लेकिन यह एक देवी है जो विलास की चीज़ों को तुच्छ समझती है, केवल मीठे स्नेह और सहवास से ही प्रसन्न रहना चाहती है। यह सोचकर ही उनके मन में गुदगुदी सी उठी। मिसेस शाहपुर ने फिर कहा, उनका यह व्यापार मेरी बर्दाश्त के बाहर हो गया है मिस्टर कावस जी। मेरे मन में विद्रोह की ज्वाला उठ रही है और मैं धर्मशास्त्र और मर्यादा इन सभी का आश्रय लेकर भी त्राण नहीं पाती। मन को समझाती हूँ, क्या संसार में लाखों विधवाएं नहीं पड़ी हैं, लेकिन किसी तरह चित्त शांति नहीं होता। मुझे विश्वास आता जाता है कि वह मुझे मैदान में आने के लिए चुनौती दे रहे हैं। मैं अब तक उनकी चुनौती नहीं ली, पर अब पानी सिर पर से चढ़ चुका है। मैं किसी तिनके का सहारा ढूंढे बिना नहीं रह सकती। वह जो चाहते हैं वह हो जाएगा। मैं इस मर्यादा की बड़ी को और ना पहन सकूंगी। मिस्टर कावस जी मन में भावी सुख का एक स्वर्ग निर्माण कर चुके थे। बोले, हाँ हाँ, मैं अवश्य समझाऊंगा, यह तो मेरा धर्म है, लेकिन मुझे आशा नहीं कि मेरे समझाने पर उनका कोई असर हो, क्योंकि मैं दरिद्र हूँ। मेरे समझाने की उनकी दृष्टि में मूल्य ही क्या है। यूं तो वह मेरे ऊपर बहुत कृपा रखते हैं, बस उनकी यह आदत मुझे पसंद नहीं है। तुमने इतने दिन बर्दाश्त किया, यही आश्चर्य। कोई दूसरी औरत होती तो एक ना इतना ना सहती। थोड़ी बहुत तो यह आदत सभी पुरुषों में होती है, लेकिन ऐसे पुरुष की स्त्रियां भी वैसी ही होती हैं, कर्म से ना सही मन से तो होती ही हैं। पर मैंने तो सदैव उनको ही अपना इष्ट देव माना है। किंतु जब पुरुष इसका अर्थ ही ना समझे तो तो आप क्या बोलते हैं? शेरे और मेमने वाली कथा आपने नहीं सुनी? अचानक ही मिसेस शाहपुर एकाएक चुप हो गई। सामने शाहपुर जी की कार आती दिखाई दी। उन्होंने कावस जी को ताकीद और विनय भरी आंखों से देखा और दूसरे द्वार के कमरे से निकलकर अंदर चली गई। मिस्टर शाहपुर की लाल आंखें की एक कार से उतरे और मुस्कुराकर कावस जी से हाथ मिलाया। स्त्री की आंखें भी लाल थी और पति की आंखें भी, एक रुद्रन से और दूसरी रात की खुमारी से।
शाहपुर जी ने हैट उतारकर खूंटी पर लटकाते हुए कहा, क्षमा कीजिएगा, मैं रात को एक मित्र के घर सो गया था, दावत थी, खाने में देर हो गई। मैंने सोचा अब घर कौन जाए। कावस जी ने व्यंग मुस्कान के साथ कहा, किसके यहाँ दावत थी? मेरे रिपोर्टर ने तो कोई खबर नहीं दी, जरा मुझे नोट करा दीजिए तो। उन्होंने जेब से नोटबुक निकाली। शाहपुर जी ने सतर्क होकर कहा, ऐसी कोई बड़ी दावत नहीं थी जो दो चार मित्रों का प्रीति भोज था। फिर भी समाचार तो जानना चाहिए, जिस प्रीति भोज में आप जैसे प्रतिष्ठित लोग हों, साधारण तो हो नहीं सकता। मेजबान का नाम बताइए। आप चौंकेंगे तो नहीं? नहीं, बताइए तो। मिस गौहर। क्या मिस गौहर? जी हाँ, आप चौंके क्या? क्या आप इसे तस्लीम नहीं करते कि दिन भर रुपए आने पाई में सिर मारने के बाद अगर मनोरंजन करने का मेरे को अधिकार नहीं है, ना करूँ तो यह जीवन भार हो जाए। मैं इसे नहीं मानता। क्यों? इसलिए कि मैं इस मनोरंजन को अपनी ब्याहता स्त्री के प्रति अन्याय समझता हूँ। शाहपुर जी नकली हंसी हंसे। यही दाकियानी उसी बात आपको मालूम होना चाहिए कि आज का समय ऐसा कोई बंधन नहीं स्वीकार करता, और मेरा ख्याल है कि कम से कम इस विषय में आज का समाज एक पीढ़ी पहले के समाज से कहीं परिष्कृत है। अब देवियों को यह अधिकार स्वीकार किया जाने लगा है। यानी देवियां पुरुषों पर हुकूमत कर सकती हैं? शाहपुर जी ने कहा, उसी तरह जैसे पुरुष देवियों पर करते हैं। नहीं, मैं इसे नहीं मानता। पुरुष स्त्री का मोहताज नहीं है, स्त्री पुरुष की मोहताज है। आपका आशय यही है कि स्त्री अपने भरण पोषण के लिए पुरुष पर अवलंबित है? कावस जी ने कहा, अगर आप इन शब्दों में कहना चाहते हैं तो मुझे कोई आपत्ति नहीं, मगर अधिकार की बागडोर जैसे राजनीति में वैसे ही समाजनीति में धन बल के हाथ रही है और रहेगी। और अगर आप देवियों से धनोपार्जन का काम स्त्री कर रही है और कोई पुरुष काम ना मिलने के कारण घर बैठा है, तो आप क्या स्त्री को यह अधिकार देंगे कि वह अपना मनोरंजन जिस तरह चाहे करे? कावस जी ने कहा, मैं स्त्री को यह अधिकार नहीं दे सकता। शाहपुर जी उत्तेजित हो गए। यह आपका अन्याय है। बिल्कुल नहीं, स्त्री पर प्रकृति से ऐसे बंधन लगा दिए हैं कि वे जितना भी चाहे पुरुष की भांति स्वच्छंद नहीं रह सकती और ना पशुबल में पुरुष का मुकाबला ही कर सकती। हाँ, गृहिणी का पद त्याग कर अप्राकृतिक जीवन का आश्रय लेकर वह सब कुछ कर सकती है। आप लोग उसे मजबूर कर रहे हैं अप्राकृतिक जीवन का आश्रय लेने के लिए। कावस जी ने फिर कहा, मैं ऐसे समय की कल्पना ही नहीं कर सकता जब पुरुषों का आधिपत्य स्वीकार करने वाली औरतों का काल पड़ जाए। कानून और सभ्यता मैं नहीं जानता, पुरुषों ने स्त्रियों पर हमेशा राज किया है और करेंगे। सहसा ही कावस जी ने पहलू बदला। इतनी थोड़ी सी देर में वह अच्छे खासे कूटनीति चतुर हो गए थे। शाहपुर जी को प्रशंसा सूचक आंखों से देखकर बोले, तो हम और आप दोनों एक विचार के हैं। मैं आपकी परीक्षा ले रहा था। मैं भी स्त्री को गृहिणी, माता और स्वामिनी सब कुछ मानने को तैयार हूँ, पर उसे स्वच्छंद नहीं देख सकता। अगर कोई स्त्री स्वच्छंद होना चाहती है तो उसके लिए मेरे घर में स्थान नहीं। अभी मिसेस शाहपुर की बातें सुनकर मैं दंग रह गया था। मुझे इसकी कल्पना भी ना थी कि कोई नारी मन में इतने विद्रोहात्मक भावों को स्थान दे सकती है।
सुनते ही मिस्टर शाहपुर की गर्दन की नसें तन गई, नथुने फूलने लगे। कुर्सी से उठकर बोले, अच्छा तो अब श्री ने यह ढंग निकाला है। मैं अभी उससे पूछता हूँ, आपके सामने पूछता हूँ, अभी फैसला कर डालूंगा, परवाह नहीं मुझे। बेवफा औरत जिसके हृदय में जरा संवेदना नहीं, जो मेरे जीवन में जरा सा आनंद भी नहीं सह सकती, चाहती है कि मैं उसके आंचल से बंधा बंधा घूमूं। शाहपुर से यह आशा रखती है। अभागिनी भूल जाती है कि आज मैं आंखों का इशारा कर दूं तो एक सौ शीरियां मेरी उपासना करने लगे। जी हाँ, मेरे इशारों पर नाचे। मैंने इसके लिए जो किया बहुत कम पुरुष किसी स्त्री के लिए करते हैं। मैंने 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 सोचते सोचते उन्हें शायद ख्याल आ गया कि वे ज़रूरत से ज़्यादा बहके जा रहे हैं। शीरी की प्रेममय सेवाएं याद आई। रुककर बोले, लेकिन मेरा ख्याल है कि वह अब भी समझ से कम काम ले सकती है। मैं उसका दिल नहीं दुखाना चाहता। मैं भी यह भी जानता हूँ कि वह ज़्यादा से ज़्यादा जो कर सकती है वह है शिकायत। इसके आगे बढ़ने की वह हिमाकत ना करे। औरतों को मना लेना बहुत मुश्किल नहीं है, कम से कम मुझे तो यही तजुर्बा है। कावस जी ने खंडन किया, मेरा तजुर्बा तो कुछ और है। हो सकता है, मगर आपके पास खाली बातें हैं और मेरे पास लक्ष्मी का आशीर्वाद है। जब मन में विद्रोह के भाव जमा हो जाए तो लक्ष्मी के टाले भी नहीं टाल सकते हैं। कावस जी बोले। शाहपुर जी ने विचारपूर्ण भाव से कहा, शायद आपका विचार ठीक है। कई दिन बाद कावस जी की शीरी से पार्क में मुलाकात हुई। वह इसी अवसर की खोज में थे। उन्होंने का सर्ग तैयार हो चुका था, केवल उसमें श्री को प्रतिष्ठित करना बाकी था। उस शुभ दिन की कल्पना से वह पागल से हो रहे थे। गुलशन को उन्होंने उसके मैके भेज दिया। भेज क्या दिया, वह रूठ कर चली गई। जब श्री उनकी दरिद्रता का स्वागत कर रही है तो गुलशन की खुशामद क्यों किया करें। लपक कर श्री से हाथ मिलाया और बोले, आज खूब मिली, मैं आज आने वाला था। श्री ने गिला करते हुए कहा, आपकी राह देखते देखते आंखें थक गई। आप भी जबानी हमदर्दी ही करना जानते, आपको क्या खबर इन कई दिनों में मेरी आंखों से कितने आंसू बह गए हैं। कावस जी ने श्री बानो को उत्कंठपूर्ण मुद्रा देखी जो बहुमूल्य साड़ी को आभा से दमक उठी थी। उनका हृदय अंदर से बैठता हुआ जान पड़ा। उस छात्र की सी दशा हुई जो आज अंतिम परीक्षा पास कर चुका हो और जीवन का प्रश्न उसके सामने अपने भयंकर रूप में खड़ा हो। काश वह कुछ और दिन परीक्षाओं की भूल भुलैया में जीवन के स्वप्नों का आनंद ले सकता। उस स्वप्न के सामने सत्य कितना डरावना था। अभी तक कावस जी ने मधुमक्खी का शहद छका था, पर आज वह डंक मारने के लिए उनके मुख पर मंडरा रही थी। दबी हुई आवाज़ से बोले, मुझे यह सुनकर बड़ा आश्चर्य हुआ। मैंने तो शाहपुर को बहुत समझाया था। श्री ने उनका हाथ पकड़कर एक बेंच पर बिठा दिया और बोली, उन पर अब समझाने बुझाने का कोई असर ना होगा और मुझे ही क्या गरज पड़ी है, मैं उनके पाँव सहलाती रहूं। आज मैंने निश्चय कर लिया है कि अब उस घर में लौटकर ना जाऊंगी। अगर उन्हें अदालत में जलील होने का शौक़ है तो मुझ पर दावा करें, मैं तैयार हूँ। मैं जिसके साथ रहना नहीं चाहती उसके साथ ईश्वर भी मुझे मजबूर नहीं कर सकते। अदालत क्या करेगी? अगर तुम मुझे आश्रय दे सकते हो तो मैं तुम्हारी बनकर रहूँगी, और जब तक तुम मेरे पास रहोगे, अगर इतना आत्मबल नहीं है तो मेरे लिए दूसरे द्वार खुल जाएंगे। अब साफ साफ बता दो, क्या सारी सहानुभूति तुम्हारी जबानी थी?
कावस जी ने कलेजा मजबूत करके कहा, नहीं नहीं श्री, खुदा जानता है कि मुझे तुमसे कितना प्रेम है, तुम्हारे लिए मेरे हृदय में स्थान है, मगर गुलशन का क्या करोगे? उसे तलाक दे दूंगा। हाँ, मैं भी यही चाहती हूँ, तो मैं तुम्हारे साथ चलूँगी अभी इसी वक्त। शाहपुर से अब मेरा कोई संबंध नहीं है। कावस जी को अपने दिल में कुछ कंपन सा अनुभव होने लगा। बोले, लेकिन अभी तो कोई तैयारी नहीं की। मेरे लिए कोई तैयारी की ज़रूरत नहीं है, तुम सब कुछ हो, टैक्सी ले लो, मैं इसी वक्त चलूँगी। कावस जी टैक्सी की खोज में पार्क से निकले और क्योंकि वे एकांत में विचार करने के लिए समय चाहते थे, इस बहाने उन्हें समय मिल गया। उन पर अब जवानी का तो नशा ना था जो विवेक की आंखों पर छा जाता। अगर कुछ नशा था जो वह हिरन हो चुका था। वह किसी फंदे में गला डाल रहे थे, वह खूब समझते थे। शाहपुर जी उन्हें मिट्टी में मिला देंगे, पूरा जोर लगाएंगे, यह भी उन्हें मालूम था। गुलशन उन्हें सारी दुनिया में बदनाम कर देगी, यह भी जानते थे। वे सब विपत्तियां झेलने को तैयार थे। शाहपुर की जबान बंद करने के लिए उनके पास दलीलें थीं। गुलशन की भी स्त्री समाज में अपमानित करने के पास उनके पास काफ़ी मसाला था। डर था तो केवल श्री का प्रेम कहाँ तक टिकेगा। अभी तक तो श्री ने केवल उनके सौजन्य का परिचय पाया था, केवल उनकी न्याय, सत्य और उदारता से भरी बातें सुनी थी। इस क्षेत्र में शाहपुर जी ने उन्हें से बाजी मार ली, लेकिन उनके सौजन्य और उनकी प्रतिभा का जादू उनके बेसरोसामान घर में कुछ दिन रहेगा, इसी उन्हें संदेह था। हलवे की जगह चुपड़ी रोटियां न भी मिलें तो आदमी सब्र कर सकता है, रूखी मिल जाए तो वह संतोष कर लेगा, लेकिन सूखी घास देखकर कौन कितने दिन टिकता है। शीरी उनसे प्रेम करती है, लेकिन प्रेम का त्याग भी तो एक सीमा है। दो चार दिन भावुकता के उन्माद में यह सब कर ले, लेकिन भावुकता कोई टिकाऊ चीज़ तो है नहीं। वास्तविकता के आघातों के सामने वह भावुकता कितने दिन टिकेगी। उस दिन की परिस्थिति की कल्पना करके कावस जी कांप उठे। वह अब तक रानीवास में रही है, अब उसे खपरैल की कॉटेज मिलेगा जिसमें फर्श की जगह कालीन भी नहीं है, टाट भी नहीं है। कहाँ एक वर्दी पुष नौकरों की पलटन, कहाँ एक बुढ़िया मामी की संदिग्ध सेवाएं जो बात बात पर भुनभुनाती और धमकाती कोसती हैं। उनका आधा वेतन तो संगीत सिखाने वाला मास्टर ही खा जाएगा। और शाहपुर जी ने कहीं ज़्यादा कमीनेपन से काम लिया तो बदमाशों से पिटवा सकते हैं। पिटने से वह नहीं डरते, लेकिन श्री की भोग विलास पर लालसा पर कैसे विजय पाएं। अचानक एक ये ख्याल आया कि जब बुढ़िया मामी मुंह लटकाए उनके सामने रोटियां और सालन परोस देगी, तब श्री के मुख पर कैसी विरक्ति छा जाएगी। कहीं वह खड़ी होकर उनको और अपनी किस्मत को कोसने न लगे। सहसा एक कार सामने से आती दिखाई दी। कावस जी ने देखा शाहपुर जी बैठे हैं। उन्होंने हाथ उठाकर कार को रुकवा लिया और पीछे दौड़ते हुए जाकर शाहपुर जी से बोले, आप कहाँ जा रहे हैं? यूं ही मैं जरा घूमने निकला था। श्री बानो पार्क में है, उन्हें भी लेते जाइए। वह तो मुझसे लड़कर निकली है कि अब इस घर में कदम ना रखूंगी, और आप सैर करने जा रहे हैं तो क्या बैठकर रोऊं? वह बहुत रो रही हैं। सच? हाँ, बहुत रो रही हैं। शायद उसकी बुद्धि जाग रही है। तो इस समय मना लो, वह तुम्हारे साथ हर्ष से चली जाएंगी। मैं परीक्षा करना चाहता हूँ, वह बिना मनाए आती है या नहीं।
मैं बड़े असमंज में पड़ा हूँ, मुझ पर दया करो, मैं तुम्हारे पैर पड़ता हूँ, उसको मना लो। जीवन में थोड़ा सा आनंद है, मैं उसे छोड़ना नहीं चाहता। कार चल पड़ी। कावस जी वैसे ही खड़े रह गए। देर हो रही थी, कहीं श्री यह न समझ ले कि मैंने दगा की है, लेकिन जाऊं क्यों कर। अपने संपादकीय कुटीर में उसे देवी को प्रतिष्ठित करने की कल्पना उन्हें हास्यास्पद लगी। वहाँ के लिए गुलशन ही उपयुक्त है। कुड़ती है, कठोर बातें कहती है, लेकिन वक्त से भोजन तो देती है, फटे कपड़ों को रफू कर देती है। कोई मेहमान आ जाता है तो प्रसन्न मुख से उसका आनंद सत्कार करती है। कोई छोटी सी चीज़ दे दो तो फूल उठती है। लेकिन अब मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। सहसा एक तांगा आता हुआ दिखाई दिया। सामने जाकर के देखा तो उस पर एक स्त्री उतरकर उनकी ओर चली आ रही है। अरे यह तो गुलशन है। उन्होंने आतुरता से बढ़कर उसे गले लगा लिया। अरे तुम व-, इस वक्त यहाँ कैसे आई? मैं अभी अभी तुम्हारा ही ख्याल कर रहा था। गुलशन ने गदगद कंठ से कहा, तुम्हारे ही पास जा रही थी। शाम को बरामदे में बैठी तुम्हारा लेख पढ़ रही थी कि झपकी आ गई। मैंने एक बुरा सपना देखा। सपने में देखा कि एक रमणी तुम्हें मेरे पास से खींचते हुए ले जा रही है, इसलिए मेरा दिल धड़क गया और मैं उसी वक्त वहाँ से निकल पड़ी। कावस जी ने आश्वासन देते हुए कहा, मैं तो गया, मैं अच्छा हूँ, इतना बेहुदा सपन तुमको कैसे आ गया? तुम्हें क्या मुझे ऊपर विश्वास नहीं है? विश्वास तो है, पर कोई ना कोई बात तो हुई जरूर है। तुम्हारा चेहरा बोल रहा है। अच्छा तुम इस वक्त यहाँ क्यों खड़े हो? यह तो तुम्हारे पढ़ने का समय है। यूं ही जरा घूमने चला आया था। नहीं तुम झूठ बोलते हो, खाओ मेरी कसम। तुम्हें एतबार नहीं है क्या? नहीं, कसम क्यों नहीं खाते? कसम का मैं, झूठी कसम का मैं अनुमोदन नहीं करता। गुलशन ने फिर उनके मुख पर तीव्र दृष्टि वाली, फिर एक क्षण बाद बोली, अच्छी बात है, चलो घर। क्या तुम मुझसे फिर से लड़ाई करोगी? सरकार से लड़कर भी सरकार की अमल, अमलदारी में रहते हैं ना, मैं भी लड़ूंगी मगर तुम्हारे साथ ही रहूंगी। अच्छा चलो, मैं थोड़ी देर में आता हूँ, मैं अकेली नहीं जाऊंगी। आखिर सुनो तो तुम यहाँ कर क्या रहे हो? कावस जी ने बहुत कोशिश की कि गुलशन वहाँ से किसी तरह चली जाए, लेकिन वह जितना उस पर जोर डालते गुलशन उतना ही आग्रह करती। आखिर मजबूर होकर कावस जी को श्री और शाहपुर के झगड़े का वृत्तांत कहना ही पड़ा। यद्यपि इस नाटक में उनका जो अपना भाग था उन्होंने बड़ी होशियारी से छिपा देने की चेष्टा की। गुलशन ने विचार करके कहा, तो तुम्हें यह सनक कहाँ से सवार हुई? सनक कैसी? मैंने क्या किया? अब यह तो इंसानियत नहीं है ना कि एक मित्र की स्त्री मेरे से सहायता मांगे और मैं बगले झांकने लगूं। झूठ बोलने के लिए बड़ी अकल की ज़रूरत होती है प्यारे, और वह तुम में है नहीं। चुपके से जाकर श्री बानू को सलाम करो, कहो कि आराम से अपने घर में बैठे। सुख कभी संपूर्ण नहीं मिलता, विधि इतना घोर पक्षपात नहीं कर सकती। गुलाब में कांटे होते हैं और अगर सुख भोगना है तो उसे दोनों को स्वीकार करना ही पड़ेगा। अभी विज्ञान में ऐसा कोई उपाय नहीं निकाला कि हम सुख के कांटों को अलग कर सके। मुफ्त का माल उड़ाने वाले को अय्याशी के सिवा और सूझेगा क्या? अगर धन से दुनिया का विलास ना मोल लेना चाहे तो वह धनी कैसा? श्री के लिए भी क्या द्वार नहीं खुले पड़े जो शाहपुर जी के लिए खुले हैं? उससे कहो शाहपुर के घर में रहे, उनके धन को भोगे और भूल जाए कि वह शाहपुर की स्त्री है। ठीक उसी तरह जैसे शाहपुर भूल गया कि वह श्री का पति है। जलना कुड़ना छोड़कर विलास का आनंद लूटे। उसका धन एक से एक रूपवान विद्वान युवकों को खींच लाएगा। तुमने ही एक बार मुझसे कहा था कि फ्रांस में धनवान विलासिनी महिलाओं का समाज पर आधिपत्य था। उनके पति सब कुछ देखते थे और मुंह खोलने का साहस न करते थे। और मुंह क्या खोलते, वे खुद इसी धुन में मस्त थे। यही धन का प्रसाद है। तुमसे ना बने तो चलो मैं श्री को समझा दूं। अय्याश मर्द की स्त्री अगर अय्याश ना हो तो यह उसकी कायरता है, लतखोरपन है। कावस जी ने चकित होकर कहा, लेकिन तुम भी तो धन की उपासक हो। गुलशन ने शर्मिंदा होकर कहा, यही तो जीवन का शाप है। हम उसी चीज़ के लिए लपकते हैं जिससे में हमारा अमंगल है, सत्यानाश है। मैं बहुत दिनों पापा के इलाके में रही। चारों तरफ किसान और मजदूर रहते थे। बेचारे दिन भर पसीना बहाते, शाम को घर जाते। अय्याशी और बदमाशी का कहीं नाम न था। और यहाँ शहर में देखती हूँ कि सभी बड़े घरों का यही रोना है। सबके सब हथकंडों से पैसे कमाते हैं और अस्वाभाविक जीवन बिताते हैं। आज तुम्हें कहीं धन मिल जाए तो तुम भी शाहपुर बन जाओगे, निश्चय है। तब शायद तुम अपने बताए हुए मार्ग पर चलोगी, क्यों? शायद, शायद नहीं, अवश्य चलूँगी। तो ये थी कहानी जीवन का शाप, लेखक मुंशी प्रेमचंद।